5 common mistakes जो के हम parents देली अपनी बच्चों की health के साथ कर रहे हैं और ये वो कौन सी mistakes हैं ये हमें जानना बहुत जरूरी है क्योंकि जब तक हम इन mistakes को recognize नहीं करेंगे हम उने solve कैसे करेंगे सो आज के वीडियो में हम यही सारी चीजें discuss करने वाले हैं बट बहुत short में सबसे पहली mistakes पानी के बारे में पानी बच्चों को कितना पीना है और कप पीना है ये हमें बच्चों को शुरू से सिखाना होगा morning hours में आपको जादा पानी पीना है और उसके बाद जब आपको प्यास लग रही है जितनी प्यास लग रही है आप उतना पानी पीएंगे बच्चों को पानी पीने की habit डालनी है क्योंकि बच्चे जादा तर या तो packed juices में interested होता है या फिर उन्हें कोई भी flavor वाला पानी चाहिए सादा पानी पीना उन्हें पसंद नहीं होता तो उन्हें पानी जो सादा पानी है उसको पीने की आदत हमें डालनी होगी दूसरा पानी हमें कब नहीं पीना है ये हमें बच्चे को जरूर बताना है खाने के बीच में बहुत जादा पानी नहीं पीना है एक दो सिप चलेगा और खाने के तुरंथ बाद बहुत सारा पानी हम बच्चे को नहीं दे सकते ये चीजें हमें बच्चे को क्लियर करनी होगी कि खाना खाने के कुछ देर बाद हम पानी पी सकते हैं अगर आपने कुछ बहुत जादा मीठा खाया है बहुत जादा spicy oily खाना खाया है उसके बाद तो आप पानी बिल्कुल भी नहीं पी सकते और ये चीजें अगर बच्चे को शुरू से clear हैं तो फिर उसकी habit में आ जाती है फिर बच्चे इन चीजों के habitual हो जाते हैं और वो इन चीजों के demand नहीं करते हैं दूसरी fruits कब और कितने अब fruits हमारे लिए कितने important है I hope हमें से जादर तो लोगों को पता है सो हम हमारे बच्चों को भी सिखाते हैं कि बच्चों fruits खाने हैं लेकिन कब खाने और कितने खाने उसका idea हमें होना बहुत ज़रूरी है सो अपने बच्चों को आप शुरू से habit डालें कि fruits हमेशा morning hours में ही खाये जाने चाहिए और आप उनको afternoon में भी खा सकते हैं आप snacks time में भी खा सकते हैं बट रात को fruits नहीं खाने चाहिए और ये habit हम जब तक अपने बच्चों में develop नहीं करेंगे वो ये चीज नहीं समझेंगे और कितने खाने उसके लिए कोई limitation नहीं है क्योंकि fruits एक ऐसी चीज है जो कि हम कितने भी खा सकते हैं लेकित ऐसा नहीं कि बच्चा पूरे दिन सिफ fruits खा रहा है उसको अनाज खाना भी ज़रूरी है उसको protein खाना भी ज़रूरी है उसको healthy fats खाना भी ज़रूरी है so fruits के time पर आप fruits दीजिए लेकिन lunch और dinner के time पर उसको proper lunch और dinner करना पड़ेगा इसरा जो कि बहुत ज़रूरी है आज के time में especially बच्चो को समझाना हमारा जो screen time है वो कितना होगा? कब-कब होगा? सबसे पहली चीज़ बच्चो को phone की, tablet की और laptop की आदत बिलकुल भी नहीं होनी चाहिए बच्चे जो भी देखेंगे हमेशा TV में ही देखेंगे और उससे भी एक proper distance maintain करके रखेंगे और हमेशा TV natural light में ही देखेंगे यानि कि बच्चो को रात को TV देखना allowed ही नहीं है और ये चीज़ बच्चे के mind में clear होनी चाहिए कि उसे कितनी दे TV allowed है आप एक घंटे दे रहें दो घंटे दे रहें आप जितने भी time के लिए बच्चो को दे रहें बच्चों से promise करवा लीजिए कि आपको उसके बार TV नहीं देखना है तो बच्चों को पता होगा कि उससे per day कितना TV देखना है ऐसा नहीं कि बच्चे ने TV देखना शुरू किया और दो घंटे होगे, तीन घंटे होगे ना तो उसको कोई बोलने वाला है ना ही उसको कोई रोकने वाला है और इसी से connected है चौती चीज़ खेलना, कब और कितना पहली चीज़ बच्चे को हमेशा clear होनी चाहिए कि खेलना हमारी body के लिए कितना important है खेलना एक तरीके की exercise होती है जो कि बच्चों के लिए बहुत जरूरी है daily basis पे करना खेलना usually बच्चे शाम को ही करते हैं क्योंकि morning arts में तो उनका school होता है अगर चुटी है तो morning में भी जा सकते हैं लेकिन खेलने का भी आपको time fix करके देना होगा कि आपको इतने घंटे खेलना है अब बाहर बच्चा खेलेगा तो यह बहुत obvious है कि बच्चा हमेशा भाग दोड के ही खेलते हैं और उसमें उसकी बहुत अच्छी exercise हो जाएगी सो physically वो जितना जादा active होगा उतना जादा healthy होगा और यह चीजें बच्चों के mind में भी clear होनी चाहिए अब आती है सबसे important चीज जो कि हम parents जादा तर इसको follow करना भूल जाते हैं बच्चे की need हम अम्या कितना सारा time kitchen में spend करते हैं कि बच्चे को कुछ healthy खिलाएं लेकिन क्या आपको पता है बच्चे कब grow करते हैं जब खाते हैं तब अफकॉर्स तब भी करते हैं लेकिन बच्चे grow कब करते हैं जब बच्चे सोते हैं जब बच्चे rest करते हैं सो एक बच्चे के लिए स्पेशली सोना, रेस्ट करना बहुत जरूरी है, आप दिन में एक घंटे बच्चे को जरूर सुलाएं और रात को उसकी नींद पूरी होनी चाहिए, ये इंशुर करेंगे आप पैरेंट्स, बच्चा जल्दी टाइम से सोने जाएगा और मौनिंग म अगर आप चाहते हैं इसी तरह की वीडियो और देखना तो चैनल में एक प्लेलिस्ट है, जो कि स्पेशली बच्चों के लिए आप जाके जरूर चेक आउट कर सकते हैं, ऑल्दो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बे भी मिल जाएगा, सो मिलते हैं ऐसी किसी और वीड के और स्टे हाल्दी और स्टे हापी, थैंक यू सो मच